सनातन हिंदू धर्म में तुलसी का पौधा बहुत ही पूजनीय माना जाता है। शास्त्रों के अनुसार तुलसी में माँ लक्ष्मी के साथ साथ भगवान विष्णु का भी वास होता है। वहीं तुलसी की जड़ों में भगवान शालिग्राम का वास होता है। इस कारण नियमित रूप से तुलसी के पौधे की पूजा करने से सभी मनोकामनाएँ पूरी हो जाती हैं। इसके साथ ही घर में रहने वाले सदस्यों की तरक्की होती है। ज्योतिष शास्त्र में तुलसी के पौधे में साय दीपक लगाना शुभ माना जाता है, लेकिन तुलसी पर दीपक लगाते समय या जलाते समय कुछ विशेष उपाय करने से माँ तुलसी बहुत जल्दी प्रसन्न होंगी और आपको धन लाभ की संभावना भी बन जाएगी। तो आइए हम जानते हैं इससे जड़े जुड़े कुछ उपाय। शाम को नियमित रूप से तुलसी के पौधे के नीचे घी का दीपक जलाएँ, अर्थात माता तुलसी को घी का दीपक लगाना चाहिए और संभव हो तो दीपक में थोड़ी सी हल्दी डाल दें। इस उपाय से आर्थिक तंगी से छुटकारा मिलेगा। शास्त्रों के अनुसार आटे के दीपक को सबसे ज्यादा शुभ और पवित्र माना जाता है। आटे का दीपक तुलसी के नीचे जलाने से माँ लक्ष्मी के साथ माँ अन्नपूर्णा का आशीर्वाद भी मिलता है। अगले दिन इस दीपक को गाय को खिला दें। इस उपाय से शुभ फल के साथ आर्थिक स्थिति भी मजबूत होती है। तुलसी पर यदि आप घी का दीपक लगा रहे हैं तो उसे लगाने से पूर्व उसमें थोड़ा सा अक्षत डालें और दिया जलाएं। इस उपाय से दरिद्रता दूर भागती है और माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती है। और साथ ही तुलसी पूजा के कुछ नियम हैं कि इस तुलसी पूजा में सुबह तुलसी पूजन के बाद उसमें जर, जल जरूर अर्पित करें। तुलसी के पौधे के नीचे नियमित रूप से दीपक जलाएं। ऐसा करने से घर में माँ लक्ष्मी का वास होता है। रविवार और एकादशी के दिन तुलसी के पौधे में जल अर्पित नहीं करें और न ही पत्तियां तोड़ें। तुलसी की नियमित रूप से पूजा करने से जीवन में चल रही परेशानियों से छुटकारा मिलता है।